प्रश्पन के दो फ्रेंड्स को एकी लड़के से प्यार हुआ, तो क्या अब इनकी फ्रेंड्शिप सस्टेन हो की? आगे क्या होगा? या आज की हमारी मुवी सोल में, जो 2016 की मुवी है, इसमें हम देखींगे. अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा. अब बिना किसी दरीके, एक्स्प्रेंशन स्टार्ट करते हैं. मुवी स्टार्ट होने पर हम अमारी मेन कारेक्टर से मिलते हैं, जिसका नाम है अनसान. अनसान के फ्रेंट जुलाई ने एक नौवेल लिखी थी, इस पर एक प्रोड़क्शन गंबनी मुवी बनाने वाली है. वो जुलाई को ढूडनी पा रहे थे, तो इसी वज़े से अनसान से कॉन्टेक्ट करते हैं. अनसान कहती कि जिस लड़की के वारे में बुक में लिखा हुआ है, वो मैं नहीं हूँ. वो यहाँ जुट कह रही थी, इसके बाद जब वो ट्रेंड में ट्रावल कर रही थी, तो उसका फ्रेंट जैशिंग उसे मिला. यह लास्ट टाइम मिले थे, तो अनसान की शादी होने वाली थी, पर रोगयती है कि मेरा ब्रेकप हो गया. जैशिंग उससे और भी बाते करना चाहता था, पर अनसान उसे इग्नोर कर देती है. जैशिंग ने अपना नमबर उसे दे दिया. इसके बाद घर आकर वो जुलाई के नॉविल को पढ़ना स्टार्ट करती है, और हमें इनकी बचपन की स्टोरी पता चलती है. बचवन में अनसान एक दिन स्कूल में स्कूरल लेकर आई थी, वो इसके पॉकिट से नीचे गिर गई और डारिकली जुलाई के पास जाती है. इसी मूमेंट से इन दोनों में दोस्ती हो गई थी, ये स्कूरल आने के लिए सब को स्कूल में पनीश किया गया, फिर ये दोनों गई और बिल्डिंग का फायर अलम बजा देती है, इसी तरीके से मिश्यूस करते हैं, इन दोनों की फ्रेंडशिप बहुत ही काड़ी हो अनसान की मदर हमेशा बिजनेस ट्रिप के लिए जरा दूर रहती है, वो अपनी मदर को इतना पसंद नहीं करती है, इसके बाद जुलाई की मदर ने अनसान को अपनी बेटी की तरह ही प्यार दिया था, एक दिन स्कूल में अनसान को लेने के लिए उसकी मदर आई, पर उस ये दोनों हमेशा एक साथ ही रहना चाहती थी, इसके बाद बहुत सारे साल बीट के, जुलाई को अच्छे से स्कूल में अन्मिशन मिला, अनसान को स्टडी में इतना ज़्यादा इंट्रेस नहीं था, वो थोड़ी सी स्कूल करती है, थोड़ा सा जॉब करती है, इनकी फ् फैमिली भी अनसान के साथ बहुत ही कमफिडेबल थी, ये सब लोग एक ही फैमिली की तरह लगते थे, जुलाई की मदर को लगता है, कि अनसान का सिर्फ लग खराब है, इसी वज़े से उसकी लाइफ इस तरीके से है, ये बात अनसान को ज़रा सही नहीं लगती, आज रात अनसान उसे प्रोटेक करना चाहती थी, कि उसका दिल ना तूटे है, इसी लड़के का नाम था जैमिंग, ये हैंसम है, तो अनसान उसके बात जाती है, और कहती है, तुम हैंसम हो, बहुत सारी लड़किया तुम्हें भाव देती होंगी, पर मेरे फ्रेंड को तुम पसन आ मिली, ये एकजाम में एक दूसरे के आगे पीछे ही बैठते थे, तो बुक्स के रिलेटर ज़रा डिसकस करते हैं, जुले को एक बुक मिल ने रही थी, तो जैमिंग ने उसे दिलाने के लिए मदद करती है, जुले उसके पास आई, उसके गाल पर किस करती है, इसके बाद दूनों कपल बन गए थे, जुले जैमिंग की भी शैडो में चलती है, यानि कि उसके साथ हमेशा रह सके, एक दिन दूनों हैंग आउट करते हैं, अनसान एक बार में काम करती थी, और यही पर उसका बॉइफरेंड भी प्ले करता था, जुले ज़रा वाश रूम गई, तो जैशिंग और अनसान ने दोनों बात करते हैं, अनसान जैमिंग से पूछती है, तुम्हें जुले में क्या अच्छा लगता है, जैमिंग कहता है कि मुझे उसमें सब अच्छा लगता है, अनसान ने पूछा, तुम उसे किस हैंड से होल्ड करते हो, इन दोनों ने राइट वो चाहता है कि मैं भी उसके साथ कंट्री घूंगू जब तक मैं उसे हा नहीं कहती तब तक हर सौंग वो मुझे टेडिकेट करने वाला है इसके बाद अगले दिन ये सब मिलकर माउंटन के टेंपल पर जा रहे थे माउंटन जरते जरते जुले बहुत ही ठक गए वो कहती है तुम दोनों आगे जाओ वो जरा आराम करकर उपर आएगी वो दोनों फिर उपर जाकर प्रेई करते है अनसांग ने जैसिंग से कहा कि तुम बहुत ही अजीव हो तुम गौड पर बिलिव नहीं करते पर फिर भी च ठीक हो गया तो इसी वज़े से यह हमेशा अपने पास लॉकेट रखता है यह लॉकेट देखते हुए अनसांग उसके बहुत ही पास आ गई थी उससे दूर जाने की कोशिश करती है पर जैसिंग उसका हाथ पकड़ लेता है इस मुमेंट की बाद यह दोनों बाहर आए और बॉइफ्रेंट के साथ चली जाएगी रेलवे स्टेशन पर जाते वक्त जुलेई और अनसां ने दोनों बहुत ही इमोशनल हो गई थी अनसांग जुलेई से कहती है कि वो मुझसे बहुत ही प्यार करता है जुलेई ने पूझा कि अगर उसने एक दिन तुमसे प्यार करना बन कर दिया तो क्या करोगी अनसांग कहती कि मैं तुम्हारे पास आ जाओंगी तुम तो हमेशन मुझसे प्यार करती रहोगी ट्रेन स्टार्ट हुई ट्रेन के साथ सा जुलेई भी भाग रही थी तभी उसने अनसां के गले में जैशीं का निकलेश देखा ये बात अनसां की लाइब बहुत ही अलग-अलग थी अनसांग अपने बॉइफ्रेंड के साथ अलग-अलग सिटीज में गुमती थी तो जुले ने एक अच्छी उनिविशिटी में एडमिशन लिया था वो और जैमिंग एक ही उनिविशिटी में गये जुले भी अपनी लाइफ में चाहत अलग-अलग प्लेसेज पर निव फ्रेंड्स बनाते हुए निव निव प्लेसेज घुमती है पैरलल में जुले के पैरन्स उसे जैशिंग से शादी करने के लिए प्रेशर कर रहे थे उन्होंने तीन साल बाद शादी करने का डिसाइड कर लिया और थोड़ा टाइम करकर जाता है जब दो साल बाद वो लोटेगा तो एक दोनों शादी कर लेंगे जैमिंग की जाने से जुले बहुत हार प्रोकन हो गई थी वो जब घर पर आए तो अंसांग उसका वेट कर रही है अंसांग भी अपनी लाइफ से अलग-अलग प्लेसेज घूम कर दंग आ च बाद में एक जगा पर वो डीनर के लिए अंसां कहती है कि आज मैं ही पे करूंगी क्योंकि तुमने मेरे रूम के लिए पे किया था उसके पास जादा पैसे नहीं और इन्हें वाइन लेनी थी तो वो जाती है और कुछ लड़कों से बात करती है उनसे उसने बेट लग इस वज़े से फ्री वाइन मिल जाती है यह बात जुलई को अच्छी नहीं लगती है कि इतने साल तुम इसी तरीके से रहती आई हो अंसान ने कहा कि लाइफ तुम्हें अच्छी या बुरी सारी चीज़े देती है तुम्हें उसे एक्सेप्ट करना पड़ता है अंसान के इसका तुमने बहुत सालों पहले सब कोई चीज़े बाट ली थी इसका मतलब जुले ने उसे जाने दिया था इसे के बारे में वो बात कर रही थी जुले भी गुसा आओगे वो गहती है तुमने भी मेरे लिए जो भी लेटर लिखा उसके नीचे हमेशा तुमने जैशिंग और अनसान मिलते हैं अनसान अपनी प्रिवेस लाइफ से तंग आ चुकी थी तो यहाँ पर उसने एक स्टेबल जॉब ले लिया था वो गहती कि अब मैं शादी भी करने वाली हूँ उसका बॉइफरेंट मैरेट था पर वो अपनी वाइफ को डिवास देने वाल इस वज़े से वो बहुत जादा डिस्टब्ट थी पैरलल में हम देखते हैं कि जुले जैशिंग से बात करना चाती थी पर आजकल वो बीजी है तो उसे पूरी तरीके से इग्नोर करता है वो अपनी रिलेशन्शिप को लेकर बहुत ही इंस्यूर हो रही थी वो एक दिन ड जुले बहुत जादा गुस्सा हो गई थी वो उससे कहती कि तुम्हें क्या लगता है जैशिंग तुमसे प्यार करता है उससे सिर्फ मैं ही अच्छी लगती हूँ जिस तरीके से तुम्हारी लाइफस्टाइल थी उस लाइफस्टाइल में किसी भी आदमें तुमसे प्यार और नहीं आए तो ठीक है आज राज जैशिंग अपने माइंड को क्लेर करने के लिए रनिंग कर रहा था अंसांग भी उसके साथ आए जैशिंग ने उसे कहा कि आप में तुमसे नहीं मिल सकता हम दोनों को बहुत पहले स्टॉप हो जाना चाहिए था अंसांग ने फिर जैश सांग की डॉक्टर उसके पास आई यह लैपटॉप को बंच कर देती है फिर से हमारी फ्लैश बैक में स्टोरी कंटिन्यू होती है इनके जगड़े के बाद जैशिंग जुली से मिलने के लिए वो कहता है कि मैंने गबार्मेंट ट्रेंड की है मैं चाहता हूँ हमेशा पू बहुत ही शौक लगा पर वो अपनी लाइफ के साथ अब कुछ भी कर सकती थी फ्री थी वो डिसाइड करती है कि उसे भी अनसांग की तरह अलग-अलग प्लेसेज घुमना है जो हमेशा से चाहती थी उसकी मदर ने कभी उसे सपोर्ट नहीं किया था पर अब कहती है एक और अरत की लाइफ हार्ड होती है पर मैं चाहती हूं कि तुम्हारी लाइफ कभी भी हार्ड नहीं उसने उसे सपोर्ट किया फिर अनसांग जीजी इस प्लेसेज पर घुम कर आई थी इस सारे प्लेसेज पर जुले घुमती है फाइनली एक दिन वो अनसांग से मिलने के लिए अनसांग का अब भी एक स्टेबल जॉब है एक अच्छा घर है जहाब और अपने बॉइफ्रेंड के साथ रहती है ये दोनों शादी भी करने वाले थे उसका बॉइफ्रेंड भी बहुत ही स्वीट था ये दोनों मिले हैंग आउट किया और इसके बाद जुले यहां से जा लाता है ये दोनों कैफे में मिले अंसांग की डॉटर जैशिंग से बुछती है कि तुम मेरे फादर हो मेरे मदर ने जो भी लेटर्स लिखे इसके नीचे तुमारे बारे में उसने पूछा हुआ था जैशिंग को बात बहुत ही फनी लगती है अंसांग के डॉटर ने उस लगती है अब सच क्या हुआ ये मुझे बता अंसांग उससे कहती है कि जब जुले मुझे मिलने के लिए आई थी तब उस वक्त वो प्रेगनन थी एक्च्वल में जैशिंग वेडिंग से भाग गया क्योंकि जुले ने उससे कहा था जुले ऐसे आदमे के साथ नहीं रहना करता उस दिन जुले और अंसांग ने सारी जिसों पर बात की थी जुले कहती कि मुझे हमेशा से पता था तुम दोनों एक दुसरे से प्यार करते हो मैं बहुत ही सेलफिश थी मैंने तुमें तब बहुत हेट किया था पर अब नहीं करती अंसांग ने पूछा कि तुम अब यहां क्यों आई हो वो गहती कि जब मुझे पता चला कि मैं प्रेगनन्ट हूँ तो अपना सा मुझे सिर्फ तुमारे पास आना ही लगा इन दोनों ने एक दुसरे को माफ कर दिया था इसके बाद जुले की डिलेवरी होने तक यह दोनों एक साथ ही रही बेबी की डिलेव से पर्मिशन लेता है कि क्या मैं मेरी डॉटर से मिल सकता हूँ और अनसांग ने भी उसे हा कहा यह जो सब कुछ उसने उसे पताया था यह भी सब कुछ जूट था एक्च्वल में जब जुले ने अपने बेबी को पर दिया तभी उसके डेथ हो गई थी उस दिन अनसांग बहुत रोई थी वो अपने फ्रेंड को इस तरीके से सैड एंडिंग नहीं देना चाहती थी वो अपने माइंड में अपने फ्रेंड को हमेशा फ्री देखती है अलग-अलग प्लेसेज घुमता हो खुछ देखती है तो इसी वज़े से अपने नौवेल में उसने जुले को कि free कैसे रहते है उसने मुझे सिखाया एक stable life क्या होती है अंसांग आज भी अपनी shadow में जुलई कोई पाती है वो हमेशा उसकी life का part रहेगी उसके बेटी को अपनी ही बेटी मानती है और इसी के साथ ये movie end हो जाती है ये movie हमें एक बहुत ये beautiful सी friendship दिखाती है emotional करकर जाती है इसी note पर आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आप कोई अच्छा लगा तो प्लीज इसे like और comment जोरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification आइकों दाउने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमोई के साथ तब तकी लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे है